हम आपको बताने वाले बिहार में निकली ये बहुत ही बड़ी बंपर भरती जी हाँ 94,000 पोस्त की टीचरों की भरती चलिए हम आपको इस वीडियो में यही बताने वाले है कि इस भरती की क्या प्रक्रिया है कैसे होगी कब से आएगी ये भरती तो चलिए इस वीडियो के आखरी तक आपको बने रहना है तब ही आप जान पाएंगे इसकी सारी बात और आप कैसे आवेदन करेंगे ये भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं बिहार टीचर ऑनलाइन फॉर्म 2020 बिहार एजुकेशन डिपार्टमेंट डिकूर्प्मेंट 2020 टोटल 94,000 फोस्त की ये भरती जल्दी आने वाली है चलिए इसका डिटेल हम आपको बता दे दोस्तों ये फॉर्म आपको मिलेगा का सबसे पहले हम असली आपको ये बताने वाले है यहां दोस्तों ये फॉर्म आपको मिलेगा रोजगार्रिजल्ट.com पे यहां दोस्तों रोजगार्रिजल्ट.com आप खोलेंगे वेबसाइट ध्यान रख लीजे रोजगार्रिजल्ट.com जरूर लगाईएगा लोगो पैचान लीजे तो तो इसी वेबसाइट पे आपको इस फॉर्म की बारे में पुरी जानकारी मिलेगी आपको सीदे नीचे आना है टॉप ऑनलाइन फॉर्म सेक्शन पे जैसे आप नीचे आप आएंगे आप नीचे देख सकते बिहार पीचर 94,000 पोस्ट ऑनलाइन फॉर्म 2020 जी हाँ दोस्तों आपको इस पे क्लिक करना है आप जैसी इस पे क्लिक करेंगे आप देख सकते है ये फॉर्म का जो पोस्ट जेट है वो दस जून यानि दस जून के साइट पर पब्लिस की गई है और 94,000 पोस्ट की ये वेकेंसी है जी हाँ बिहार एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ सी ये वेकेंसी जारी होने वाली है फॉर्म ये आएगा 15 जून 2020 से जी हाँ 15 जून 2020 से आप इस फॉर्म को भर सकते हैं जिसी भरने के आगरी तारिक 14 जुलाई 2020 है यानि एक महीने के लिए पूरा फॉर्म आ रहा है आप अराम से भर सकते हैं 14 जुलाई तक आप इसका पेमिंट कर सकते हैं बात करें एज की तो 18 साल से 37 साल के बीच के लोग इसमें आविधन कर सकते हैं इसमें डियलेट सीटेट मांगा गया है और भी इसमें और भी जो कंडिशन होगी वो आपको 15 जून से पता लगी कि जब इसका पूरा अड़िटीजमेंट आ जाएगा तो दोस्तों यह सजारी डिटेल हम आपको बता दें टेंटिरिव डिटेल है यानि जो अनुमानिट डिटेल है बात करें पूस्त की तो प्राइमरी इसके टीचर के लिए 42,606 मिडिल स्कूल के टीचर के लिए 28,638 बेसिक एजुकेशन टीचर के लिए 31,90 हाइयर सेगेंडरी एजुकेशन के लिए 32,916 और कंप्यूटर टीचर के लिए 1000 पोस्त है यानि कुल मिला के 94,000 पोस्त की यह भरती है दोस्तों इसका क्या सेलेक्शन प्रोसेड रहेगा इज़े भी आया नहीं है जल्दी आ जाएगा तो आपको रोजगार रिजल डॉट कॉम पर मिल जाएगा और दोस्तों जैसी यह आपको फॉर्म चालू होगा आपको तुरंत आप रोजगार रिजल डॉट कॉम के मुबाइल एप पर इसकी जानकारी आपको तुरंत मिल जाएगी इसलिए आप तीदे आप डाउनलोड मुबाइल एप कर लिजे यह आप इसके क्रिक करेंगी यह प 94,000 सिक्षोगों की बाहली 15 जून से जमा होंगे आवेदन तो दोस्तों इस तरीके से यह अक्वार में न्यूज निकली है कि और सारी डिटेल भी इसमें दी हुई है कब से कौन सी प्रकरिया होने वाली है अगर यह आपको पूरा डिटेल पढ़ना है तो रोजगार रिजल और आप आसानी से आपको सारी नोटिफिकेशन रिजल्ट एटमिट कार्ड की सोचना मिलती रहेगी तो दोस्तों बगएर समय गवाय तुरंत इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सब्स्क्राइब कर लिए ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंसती की रहे और उस